अब बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों की सबकी बेस्ट विशेज और दुआएं कि बच्चों ने अपना सपना पूरा कर लिया और अच्छा लगता है जब बच्चों के ड्रीम्ज और सपने सपने हैं सपने देखेंगे तो पूरे करेंगे तो मुझे बहुत खुशी है आज अगर उनके पापा होते तो वो भी बहुत खुश होते हैं क्यूंकि ये पोर्थ जेनरेशन है एस मुखर जी की जो अपना सपना पूरा कर रहे हैं और पिक्चर भी अच्छी बननी है गाने भी बहुत बढ़िया है और इन्होंने बहुत ही महनत किया पूरा यूनिट बहुत ही यंग बच्चों का है और सबने बहुत महनत किया और नई लड़कों को चांस देना नई लड़कियों को चांस देना और फिर पिक्चर को बेचना रुलीज के लिए ये ऐसा है जैसे हिमालिय परवत को पार करना बहुत बड़ी बात है उनको तो हर पल हर दिन मिस्ट करते हैं और आज तो फैर जादा ही करते क्योंकि पिता होने के नाते जो उनको खुशी होती है अपने बच्चों का सपना पूरा होते देखकर वो आप लोग समझी सकते हैं आप उने क्या सिता है बच्चों को एक्चली कुछ नहीं कहा इन पैक्ट आप हैरान होंगे जब तक ये पिक्चर बना रहे थे और शूट कर रहे थे मेरा कोई इंटरस्ट ही नहीं था उसमें मुझे मालूम था कि ये लोग काम कर रहे हैं पर मैंने कभी दखल अंदाजी कुछ नहीं किया और इनों ने जब कहा कि आप हमारे ट्राइल्स भी नहीं देखने आती तो मैंने कहा जिस दिन आप म्यूजिक रिलीज करोगे मैं उस दिन म्यूजिक रिलीज पर आऊंगी नहीं तो आपकी फिल्म में जिस दिन रिलीज होगी फिर्स शो फिर्स डे ओडियन्स के साथ बैठ के देखेगी मैंने अपने को इतना दूर रखा है इनका इस सब काम से मगर मैं देखती थी कि बहुत मेहनत और बड़ी तकलीफ से काम कर रहे हैं इनके बजट उपने जादा नहीं थी मगर उससे बढ़के इन्होंने स्क्रीन के उपन दिया है कि कोई सोच नहीं सकता कि ये पिचर एक चोटे बजट में बनी है ताइडल की बात करें ताइडल आपना दिल तो आवारा अब आवारा का मतलब आप अपनी नजर से ले लीजे कोई लोग बड़ी बुरी तरह लेते हैं पर मैं कहूंगी आवारा मन चला और हम लोगों के दिल सब मन चले ही हो तो अच्छा है अब कहते हैं कि दिमाग को दिल धोका देता है पर अगर दिल ना हो तो दुनिया कैसे चलेगी आप ही बताइए हमेशा दिमाग से नहीं चलते हैं तो अच्छा है अपना दिल आवारा मन चला और कोई जम्मेदारी नही कुछ ने, खुश हर हाल में खुश, नहीं मैं गा नहीं सकती हूँ, हेमन काखा बिचारी है, हेमन काखा, स्वरिग में भी मुझे फिर कहेंगे, बहुमा बं करो, मेरे गाने का सत्या नास मत करो, पर मैं बोल दूँगी, है अपना दिल तो आवारा, ना जाने किस पे आएगा, तो यही इस पिक्चर का है, यह दिल आवा रहा है, पता नहीं किसको खुश करके लुभा जाएगा, बस मेरी तो यही दुआए हैं कि जितने भी इनकी टागेट ओडियंस, यंग्स्टर्स और यूथ हैं, वो इसको पिसंद कर लें.